सभी को नमस्ते और राम राम। मैं LALIT आज आ गया हूँ एल्बरी शहर में। एल्बरी एक छोटा सा शहर है जो कि न्यू साउथ वेल्स और विक्टोरिया के बॉर्डर पर है, एकदम एक्सट्रीम बॉर्डर पर विक्टोरिया और न्यू साउथ वेल्स के शहर है। इस शहर के अंदर प्राकृतिक सौंदर्य जो बहुत ही अच्छा है और जो इस टाइम पर जो मौसम है बहुत ज़्यादा ठंडा है यहाँ पर, और जो टेम्परेचर है वो ज़ीरो डिग्री तक भी चला जाता है। खैर, अल्बरी शहर जो है उसको 2023 में australia का बेस्ट टाउन भी आ, माना गया था, क्योंकि यहाँ का जो सस्टेनेबल लाइफस्टाइल है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, घूमने की जगह है, टूरिस्ट हैं, उन सब ने इसको सबसे अच्छा शहर माना था australia का। तो अल्बरी शहर में जब मैं आया था तो मुझे लगा कि कोई छोटा सा शहर होगा और देखते हैं कि क्या क्या रहता है यहाँ पर। बट कंपेयर टू दूसरे शहर जो मैंने यहाँ पर देखे हैं रीजनल के अंदर, ये जो शहर है बहुत ही बड़ा और बहुत ही अच्छा है। और अभी मैं खड़ा हूँ जहाँ पर, वो है botanic garden. यहाँ का botanic garden देखते हैं कि यहाँ पर कि कैसे बनाया हुआ है, यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं। और botanic garden जो कि प्लांट से रिलेटेड ही होता है। मैप यहाँ पर लगाया हुआ है एंट्री पर ही, ये मेन गेट की एंट्री थी, इस एंट्री से ही ये पूरा जो मैप है उसको देखते हुए मैं थोड़ा मूव करूँगा। बट जितना मैं यहाँ से देख पा रहा हूँ कि इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, बट जो इधर का यहाँ पर जो क्लाइमेट है और यहाँ पर जो नेचुरल ब्यूटी है बेसिकली, जो शांति है जिस तरह की, अनमैच्ड, और साथ में ठंड है थोड़ी सी, तो अच्छा लग रहा है। सुबह सुबह का समय है, आठ साढ़े आठ के करीब बजे हैं, निकल पड़े हैं, देखते हैं botanic garden में क्या। Botanic garden तो मतलब मुझे जैसा सुन के लगता है, जैसे सिडनी में मैं ओबन बोटेनिकल गार्डन्स गया था और भी जगहों पर मैं गया हूँ काफ़ी, तो वहाँ के जो बोटेनिकल गार्डन्स हैं काफ़ी बड़े बड़े होते हैं। अभी एंट्री से मुझे इतना बड़ा आ, कुछ लग नहीं रहा है यहाँ पर, और ना ही इतना कुछ लग रहा है कि वेराइटीज़ ऑफ प्लांट्स है, पर जो वेदर है उसकी वजह से थोड़ा सा अच्छा लग रहा है इधर। छोटा सा ही है ये, एक तरह का मैं पार्क कहूँगा इसे बेसिकली। तो इसमें भी घूमते हैं, देखते हैं आगे फाउंटेन्स भी हैं शायद, मैप में तो कुछ ऐसा लिखा हुआ था, और आगे देखता हूँ कि क्या है। पेड़ पूड़ बाकी नॉर्मल ही हैं, कितना कुछ ख़ास है नहीं। Botanic Garden के अंदर जो कुछ पेड़ हैं वो बहुत ही सुंदर है, जैसे कि ये पेड़, पता नहीं कौन सा पेड़ है ये, क्योंकि उसका नाम भी कुछ लिखा नहीं हुआ यहाँ पर, कोई मार्क वगैरह नहीं किया हुआ, बट लाल कलर के जो इसके पत्ते हैं, अगर मैं यहीं से ही देख रहा हूँ तो ये पूरे रेड कलर के पत्ते हैं सारे, और आप पेड़ ऊपर से देख ही रहे होंगे कि कितना सुंदर लग रहा है। लाल पत्ते हैं और सब झड़ रहे हैं, पतझड़ जो है सर्दी का जो मौसम है वो चल रहा है इस टाइम यहाँ पर। बाकी पेड़ों को भी देखता हूँ, अलग अलग कलर्स दिख रहे हैं मुझे, जैसे उधर येलो पेड़ दिख रहा है मुझे, यहाँ पर ये रेड कलर का पेड़ है, ये अच्छा लग रहा है। अब धीरे धीरे मुझे लगता है कि थोड़ा सा अब अच्छा होगा, क्योंकि एंट्री से मेरा जो फर्स्ट इंप्रेशन था वो यही था कि एक छोटा सा पार्क है। अब अंदर चलते हैं, आगे देखते हैं कि क्या है।
अब ये जो है ये रोज़ गार्डन है। अभी तो शायद इतने रोजेज़ हैं नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि मैं ही गलत मौसम में जो है वो यहाँ पर आया हूँ, क्योंकि इस समय यहाँ पर इतने ज़्यादा कुछ फूल पौधे वगैरह नहीं है। अगर मैं स्प्रिंग सीज़न में आता या गर्मी होती थोड़ी सी तब आता तो बहुत अच्छा रहता। अभी जो रोजेज़ हैं मैं जो देख पा रहा हूँ, ये जो बनाया हुआ है इन्होंने, इसको पूरा मेंटेन अच्छे से किया हुआ है, बट क्योंकि मौसम ही जिसमें मैं आया हूँ वो ठीक नहीं है, इस वजह से जो है वो काफ़ी कम दिख रहे हैं। बट रोजेज़ काफ़ी अच्छे हैं। पिंक रोज़ है, ये येलो रोज़ है और उधर वाइट रोज़ भी है। अलग अलग वैरायटीज़ हैं जो रोज़ेज़ की, वो सारी यहाँ पर दिख रही हैं। और ये जो वृक्ष है मुझे नहीं पता है कौन किस चीज़ का है, बट ये भी थोड़ा मुरझाया हुआ है, पतझड़ है क्योंकि सर्दी है और इस वजह से ऐसा है। अदरवाइज़ ये प्लेस जो होगा बहुत ही सुंदर लगेगा और खुशबू भी बड़ी प्यारी आएगी यहाँ पर। अभी भी आ रही है, खैर अगर देखो तो फूलों की जो महक है वो बड़ी अच्छी आ रही है यहाँ पर because of these yellow flowers. और येलो फ्लावर्स भी आप देखो, मैं ये वाला फूल दिखाता हूँ, कितना बड़ा फूल है ये, ये वाला, और कांटे नहीं है। कमाल की बात यह है कि जैसे बोलते हैं ना फूल और कांटे, तो ये जो गुलाब का जो पेड़ है इस पर थॉर्न्स हैं वो मिनिमम, मतलब मिनिमल से ही हैं, दो चार ही कांटे हैं, अदरवाइज इस पर कोई फूल नहीं है। ये आप देखोगे तो काफ़ी बड़ा फूल है यहाँ पर। और भी हैं सारे अलग अलग तरह के जो वेराइटीज़ हैं। ये गुलाब पिंक वाला दिखाता हूँ मैं आपको, इधर देखो, इसको कहते हैं गुलाब क्योंकि रंग भी गुलाबी है। तो ये देखो इसके ऊपर कांटे ज़रूर हैं। ये काफ़ी बड़ा जो है वो फ्लावर है और इसके ऊपर कांटे भी बहुत सारे हैं, छोटे छोटे बारीक से कांटे हैं। उस वाले दूसरा जो वैरायटी था उस पर नहीं था। ये वाइट वाला है, अगेन ये भी काफ़ी बड़ा फ्लावर है। सारे फ्लावर्स हैं जो वो काफ़ी बड़े बड़े फ्लावर्स हैं और बहुत सुंदर फ्लावर्स हैं यहाँ पर। देन ये जो बैठने की जगह है वो बनाई हुई है इन्होंने, इसके ऊपर भी फ्लावर्स वगैरह हैं जो लगेंगे। अभी मौसम नहीं है वो वाला तो इसलिए नहीं दिख रहे। खैर आगे चलता हूँ, खुशबू बड़ी अच्छी आ रही है यार यहाँ पर भी। अब इधर देखो पत्ते गिर रहे हैं ऊपर से, ये बहुत अच्छे लग रहे थे मुझे। और येलो कलर का ये पेड़ है, ये पूरे इसके जो पत्ते हैं और सब देखो नीचे गिर रहे हैं किस तरह से। और पूरा जो एरिया है वो छोटे छोटे लीव्स हैं जो इसके, उससे भर चुका है। ये थोड़ी सी हवा चलेगी ना तो बहुत ज़्यादा जो भी पत्ते हैं सारे, ये शायद ये वो बाइलोबा प्लांट है ना, हाँ यार ये जिंको बाइलोबा है शायद। तो जिंको आई गेस, क्योंकि मुझे इसका जो पत्ता है वो मुझे लग रहा है जिंको बाइलोबा है। मैं एक बार देखता हूँ यार कि इस ये कौन सा प्लांट है, या शायद लिखा हुआ है। हंड्रेड परसेंट मैं सही था, ये जिंको बाइलोबा प्लांट है, क्योंकि इसका जो पत्ता है इसको मैं पहचानता हूँ। और जिंको बाइलोबा प्लांट के बारे में आपको अगर बताऊँ तो ये सबसे एंशिएंट जो प्लांट्स थे उनमें से एक है। और इसका जो पत्ता है इसकी एक यूनिक सी शेप होती है, नॉर्मल पत्तों की तरह नहीं होता। इसकी शेप मैं आपको पास से दिखाता हूँ। तो ये देखो, इसकी शेप जो है वो इस तरह की शेप होती है। और ये है जिंको बाइलोबा का पेड़। ये पाइन है। ये जो आप देख रहे हो पेड़, ये इतना विशाल का ये पेड़ है, कोरी पाइन इसका नाम है। और इस पेड़ को जो 1910 में प्लांट किया गया था। और जो इसकी जो अगर आप देखोगे ना, इसकी सरकमफ्रेंस है लगभग 6 मीटर के करीब इसकी जो है वो सरकमफ्रेंस है। आप देख पाओगे कितना विशाल है कि देखो मेरे दोनों हाथ भी खोलूं अगर मैं तो भी शायद ये पूरा नहीं आ पाएगा। तो इतना विशाल ये जो है ये पेड़ है, 1910 में इसे प्लांट किया गया था यहाँ पर। और इसकी जो हाइट है उन्नीस सौ तिरानवे में जो आ, मापी गई थी, लगभग 40 से 50 मीटर के बीच की जो है इसकी हाइट है जो वो मापी गई थी। अभी पता नहीं कितना है, सरकमफ्रेंस भी इसका उसी दौर में शायद जो है वो नापा गया था। बट बहुत ही बड़ा पेड़ है। इसके ऊपर से ही पाइन का पेड़ है बेसिकली, जो पाइन है इससे इसके ऊपर से गिरते हैं जो, अभी मैं ऊपर तो देख पा रहा हूँ कि पाइन है यहाँ पर, तो वो काफ़ी बड़े साइज़ के जो है वो पाइन रहते हैं। तो देखो कितना बड़ा पेड़ है ये। और पहली बार शायद मैंने रेडवुड जो देखे थे वो इतने चौड़े पेड़ देखे थे जो रेडवुड होते थे। मैं न्यूजीलैंड में जब था तो मैंने रेडवुड देखे थे, बट ये पेड़ बहुत ही अच्छा है, अलग। इसकी जो ब्रांचेज हैं वो ऐसा लग रहा है जैसे फिंगर्स होती है ना, उंगलियाँ, वो इस तरह का कुछ जो है वो प्रतीत हो रहा है। तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे ये वाला पेड़ भी। और जो मैंने हम जिंको बाइलोबा देखा था मेरे जस्ट आपका जहाँ कैमरा है उसके पीछे ही है, वो भी बहुत अच्छा था। अब ये जो है ये है चिल्ड्रंस गार्डन, और ये बच्चों के लिए खेलने की एक छोटी सी जगह है। इस botanic garden के अंदर एक और छोटा सा botanic garden जो कि सिर्फ बच्चों के लिए, और बच्चों के एरिया होना भी ज़रूरी है क्योंकि अगर माँ बाप साथ में बच्चों को लेके आते हैं तो वो बोर्ड मतलब फील ना करें, इस वजह से जो है आ, हर जगह पर बच्चों के प्लेइंग का जो एरिया है वो बनाया जाता है। और australia के अंदर मुझे ये बात बड़ी अच्छी लगती है कि कहीं पर भी जाओ छोटे बच्चों के लिए खेलने के लिए जगह रहती ही रहती है। इधर जो प्ले एरिया है बच्चों का, उसके प्ले एरिया के अंदर ये एंट्री पर डायनासोर जो है वो बना हुआ है, बहुत ही प्यारा डायनासोर है। और छोटे से इधर जो है बैम्बू के जो प्लांट्स हैं वो भी लगाए हुए हैं, तो बच्चों को डेफिनेटली इधर बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि मैं अगर बच्चा होता तो मुझे ज़रूर अच्छा लगता।
एक और पेड़ मुझे दिखा जो कि छोटा सा पेड़ है। छोटा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो मैंने अभी पेड़ देखा वो बहुत बड़ा था। आ, वैसे छोटा नहीं है, ये बहुत अच्छा खासा नॉर्मल साइज़ का जो पेड़ है वो है। इसका नाम है डगलस फर। और डगलस फर पेड़ के ऊपर जो मैं यहाँ पर इसकी ब्रांच को देखा, मुझे आकर्षित में इस चीज़ से हुआ कि एक ब्रांच है जो वो कटी हुई थी, किसी ने जैसे काटी होगी, उसके बाद ये कुछ सिक्रीशन सा है जो इससे निकल रहा है। ये शायद जैसे गूंद वगैरह होता है ना, उस तरह का है, ये सॉलिडिफाई हुआ पड़ा है, तो उस तरह का एक सिक्रीशन है यहाँ से जो निकल रहा है। तो ये है डगलस फर। अंदर एक रेड कलर का वुड है, बड़ा ही अच्छा सा, तो रेड टाइप सा है कुछ अंदर, बहुत बढ़िया लग रहा है ये। ये वाला जो एरिया है ये है एक फाउंटेन एरिया, और इस फाउंटेन एरिया के अंदर बहुत ही अच्छे अच्छे से जो फाउंटेन है वो लगे हैं और प्यारे प्यारे छोटे छोटे बर्ड्स हैं, जैसे कि आपको ये डक्स दिख रहे होंगे यहाँ पर घूमते हुए। तो इधर ये डक्स हैं, ये फाउंटेन्स हैं, ये तीन या चार फाउंटेन्स हैं शायद, और इसके अराउंड जो है वो बड़ा अच्छा जो है पेड़ लगाए हुए हैं। ये डक्स इधर घूम रहे हैं ओपनली और बहुत ही अच्छा लग रहा है। साथ में जो फाउंटेन्स है अभी नहीं चल रहे हैं, शायद ये इस टाइम पर क्लीनिंग कर रहे हैं या कुछ हो रहा है, तो जिसकी वजह से नहीं चल रहे हैं, बट वाटर ज़रूर फ्लो हो रहा है। ये वाटर आप इधर चारों तरफ शायद जाता है एंड then ये फिल्टर आउट होकर के घूमता रहता है। पत्ते भी बहुत ज़्यादा पड़े हैं, इसी वजह से यहाँ पर जो है वो क्लीनिंग चल रही है। बट हाँ, ये डक्स हैं, इनको इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि क्लीनिंग चल रही है क्या हो रहा है, इनको कोई लेना देना नहीं है। और ये मेरी वीडियो में भी आ गए हैं, शायद ऐसा लग रहा है ये कह रहे हैं कि यहाँ से आप चले जाओ, ये हमारा एरिया है। हाँ आ जाओ, आ जाओ प्लीज़, आ जाओ, आ जाओ, आपका ही है जी, आपका ही है। देखो अब ये डक जो है यहाँ पर घूम रही है, और ये लेक जो फाउंटेन का जो एरिया है, सॉरी मैं आपका रास्ता रोक रहा हूँ, जाओ आप जा सकते हो। और ये जो फाउंटेन का एरिया है पूरा, इस फाउंटेन के एरिया के अंदर काफ़ी सारी डक्स हैं जो घूम रही हैं, और इसका क्लीनिंग चल रहा है, इस वजह से पानी जो है वो बहुत मैला सा है और पत्ते हैं क्योंकि सब उतर रहे हैं, बिखरे हुए हैं, इसकी वजह से इस तरह का है। तो अभी फाउंटेन नहीं चल रहे हैं, अदरवाइज़ ये एक अच्छा बहुत स्पॉट बनाया हुआ है। तीन तरफ से एंट्री है इसकी, और यहाँ पर आकर के आप बैठ सकते हो, फ़ोटो खिंचा सकते हो। अलग अलग तरह के पेड़ हैं चारों तरफ, प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण इस माहौल को, इस जगह के सौंदर्य का आप आनंद उठा सकते हो। ये जो पेड़ है, इस पेड़ का नाम है किरकस बलोटा, और जो है ओक है शायद ये। इसको जो है 1908 में यहाँ के जो मेयर हैं उन्होंने प्लांट किया था। तो इसकी उम्र ये देखो आप कितनी ज़्यादा उम्र है, एक सौ वर्ष से ऊपर ये है जो इसका जीवन काल हो चुका है। 1908 में इसे प्लांट किया गया था, ओक ट्री है ये। ये भी काफ़ी बड़ा फैला हुआ जो है वो पेड़ है यहाँ पर, काफ़ी अच्छा एरिया इसने कवर किया हुआ है। पत्ते भी इसके जो हैं वो बहुत अच्छे हैं, और इसके ऊपर थोड़ी काई जमी हुई है, बट हाँ इसकी उम्र जो है वो काफ़ी बड़ी है, और इसको द बर्बरी बारबरी ओक भी बोलते हैं।
इसका भी काफ़ी विशाल का स्वरूप है जो दिख रहा है और फैला हुआ है काफ़ी। इसके नीचे धूप में बैठने में बहुत ही आनंद आएगा हंड्रेड परसेंट। तो इसकी भी उम्र काफ़ी है। काफ़ी सारे पेड़ हैं यहाँ पर जो काफ़ी उम्र दराज पेड़ हैं, जिनको मैं कहूँ तो 1908, 1910 इसके करीब में जो है इनको सबको रोपा गया था, यहाँ पर जो है प्लांट किया गया था। बाकी पेड़ों को देखता हूँ, मौसम वैसे ख़राब हो चुका है, थोड़ी थोड़ी बारिश है जो वो शुरू हो चुकी है, सर्दी भी है और बारिश भी शुरू हो रही है। और इस पेड़ की वजह से थोड़ा सा मैं बचा हूँ, अदरवाइज़ बारिश शुरू हो चुकी है। ये वाला जो पेड़ है ये है सेनेगल का डेट पाम। सेनेगल मतलब अफ्रीका के अंदर है जो, तो वहाँ का जो है ये डेट पाम ट्री है। चार इसकी जो है चतुर्भुज टाइप सा है ये, चार पांच शायद भुजा हैं इसकी, नहीं और काफ़ी भी काफ़ी सारे हैं, इकट्ठे ही है ये, शायद एक ग्रुप है जिसमें ये अलग-अलग इसकी जो या तो ये शाखाएं हैं या ये अलग इंडिविजुअल पेड़ ही है। मुझे लगता है इंडिविजुअल पेड़ ही है, ये सब निकले हुए हैं। और ये जो खजूर है ये उसका पेड़ है और इस पर खजूर जो है लगे हुए हैं। इस तरह के जो पेड़ है, मैंने बचपन में जो अलादीन गेम खेलता था सेगा की, वहाँ पर इस तरह के कुछ ऐसे पेड़ देखे थे। बट हाँ, क्योंकि खजूर का ही एक वैरायटी है तो ये ज़रूर वही है। पर बहुत अच्छा ये अफ्रीका का पेड़ है यहाँ पर जो लगाया गया है। ये जो पेड़ है ये है वाटर गम, वाटर गम पेड़ है। इसके अंदर से भी डेफिनेटली गम निकलता होगा और इसकी जो छाल है वो पेपर की तरह जो है वो निकल रही है। तो एक पेड़ यहाँ पर ये भी है। इसके अलावा यहाँ पर ये बैम्बू प्लांट्स हैं जो वो भी लगाए हुए हैं। बैम्बू जो प्लांट्स हैं, अगर उनको देखें कि कौन सी वैरायटी है, कुछ ऐसा लिखा नहीं हुआ है, बट हाँ ये बैम्बू ही है जो ट्रेडिशनल जो लगा हुआ है। इसके जो छाल है ये जो ये उतर रही है, तो एक छाल मैं उतार कर देखूं अगर, ये देखो इसकी जो छाल है वो कुछ इस तरह की दिखती है, बड़ी शाइनी सी है और अंदर से इसको जो है ये देखो लकड़ी की तरह पेपर नहीं होता जैसे, ऐसे ये टीयर हो जाती है और ये इस तरह से मल्टी लेयर्स में और अंदर जो है वो धागे धागे हैं वो लगे हुए हैं। तो इसका यूज़ जो आदिवासी हैं या जो जंगल में विचरण करने वाले लोग हैं वो अलग-अलग तरीके से जो है वो करते हैं इसकी जो छाल है उसका। और जो ये जो प्लांट है इसका तो आपको पता ही है, इसके तो बहुत सारे यूज़ है। जब हमारे हरियाणवी का तो देसी है तो लठ है एकदम, ये देखो लठ गाड़ रखे हैं सारे जितने भी हैं यहाँ। तो अब आगे बढ़ते हैं। ये वाला है पाम ट्री। पाम जो है इसको बोलते हैं अमेरिकन कॉटन पाम और इसका जो बायोलॉजिकल नेम है वो है वॉशिंगटन फिलीफेरा। और अमेरिकन कॉटन पाम शा, शायद इसे इसलिए बोलता है, I am not sure about it, क्योंकि जितना मैं अपने ऑब्जर्वेशन से देख पा रहा हूँ इसका जो छाल है, जो ऊपर का बाक है, उसको मतलब वो ईजिली उतर रहा है और काफ़ी मतलब क्या बोलें इसे, ईजिली उतर सकता है अगर इसका जो बाक है उसको मैं खींचूँ थोड़ा सा तो भी। बट अंदर बाक के अंदर जो इसकी फर्स्ट लेयर है वो आप देखोगे तो एक रेशे हैं, धागे हैं, तो इसीलिए शायद इसको अमेरिकन कॉटन पाम बोलते होंगे। बाकी एग्जैक्ट रीज़न मुझे नहीं पता। इसको अगर मैं ऐसे थोड़ा थपथपा भी रहा हूँ तो अंदर खोखलेपन का एहसास हो रहा है इसके।
क्योंकि बाग जो है ज़्यादा मजबूती से नहीं जुड़ा हुआ, अंदर जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। इसका जो ये चौड़ाई है कंपेरेटिव टू जो बाकी पाम ट्रीज़ हैं जो पतले होते हैं नीचे से और ऊपर की तरफ जा कर के वो सर्कुलर हो जाते हैं, वैसा नहीं है। ये एकदम सीधा खड़ा पाम है, बट ऊपर अगर देखोगे ना तो जो इसके जो पत्ते हैं वो ज़्यादा एरिया कवर नहीं कर रहे हैं, एक नॉर्मल सा है जो वो एरिया कवर करते हैं। यहाँ पर इस तरह के ये दो पाम लगाए गए हैं, दो भी नहीं इनफैक्ट चार चार पाम हैं एक रो के अंदर। और इसके बाद ये हैं जो ये अलग टाइप का पाम है। ये वाला जो पाम है ये भी उसी कैटेगरी का ही है, वॉशिंगटन जो इसका जो जीनस या स्पीशीज़ या बायोलॉजिकल नेम है। और इसको देखोगे तो ये काफ़ी पतला है नीचे से और ऊपर जाकर तो बिल्कुल पतला हो जाता है, बट काफ़ी लंबा है और टॉप पर जो लीव्स का जो जिसका फैलाव है वो इतना ज़्यादा नहीं है। और ये भी सेम वही प्लांट है, ओ सॉरी पाम है, और इसको स्काई डस्टर पाम भी कहते हैं। और ये है वॉशिंगटन रोबस्टा, इसके ऊपर ये काई भी लगी हुई है थोड़ी, वॉशिंगटन रोबस्टा है ये, वो वॉशिंगटन फिलीफेरा था। और ये भी सेम ऐसा ही है ऊपर से, जो क्वाइट कॉमन है, जो काफ़ी ज़्यादा आमतौर पर जो मैंने देखा है पाम, जिसकी जो छाल होती है वो थोड़ी सी ऐसा लगता है जैसे इकट्ठी हो गई हो, वो है ये वाला। इसको मैंने काफ़ी देखा है, इंडिया में भी काफ़ी देखा है। नॉट कि ये एग्जैक्ट यही होगा, बट इसी तरह का जो है इसका छाल है जो, वो मैंने क्वाइट कॉमन देखा है पाम के ऊपर। ये वाला जो है जो ट्री, इसको ऊपर से बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, ये काफ़ी इसका जो पत्तों का जो फैलाव है वो काफ़ी ज़्यादा है। इसके साथ पीछे की साइड पर एक अलग से छोटा सा एक बाग टाइप सा बनाया हुआ है, नर्सरी मैं इसे बोलूँगा। तो ये जो नर्सरी है इसके अंदर अलग-अलग टाइप के जो है प्लांट्स हैं। इन प्लांट्स को देखते हैं कि क्या है। एक ये रेड कलर की कुछ चेरी टाइप दिख रही है, पता नहीं क्या है ये। I don't think कि ये खाने लायक है, काफ़ी हार्ड सा फ्रूट है ये। और इसको दबाया तो काफ़ी ज़ोर से, तब जा कर के इसका एक सीड निकला है। इस तरह की इसकी रेड कलर की बेरीज है। और यहाँ पर लगा हुआ है, लिखा हुआ है ब्लैक बीन। तो ब्लैक बीन पता नहीं क्या है, क्योंकि मैं अगर नीचे से यहाँ पर रखे हुए कुछ आपको कुछ फ्रूट्स दिखाऊं इनके, तो ये कुछ मटर के दाने जैसे लग रहे हैं, जैसे ये जगह जगह पर बिखरे हुए हैं। तो इस तरह का कुछ ये है मटर जैसा। इसका मैं दिखाता हूँ आपको आ, कैसा इसका फ्रूट है। ये काफ़ी हार्ड फ्रूट है, ये वाला जो अगर आप देखोगे ना, काफ़ी हार्ड फ्रूट है। और ये इस तरह से होता है ग्रीन कलर का, जब ये ऊपर से पेड़ से गिरता है, देन ये थोड़ा सा सूखने लगता है तो इस तरह का हो जाता है, फिर ये इस तरह का हो जाएगा और एंड में जस्ट ये पत्ता बचेगा और अंदर का जो सीड है वो शायद बाहर निकल जाएगा और बाकी जो आ, जो ट्री प्लांट होंगे वो उग जाएंगे उससे। तो खैर ये इस तरह का भी एक प्लांट है, ये ब्लैक बीन है I guess इसका नाम। साथ में यहाँ पर एक छोटा सा प्लांट लगाया गया, ये फर्न है शायद, और काफ़ी छोटा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये फर्न, फर्न का प्लांट है जो, ये भी एक सुंदर सी यहाँ पे एक तरह का स्कल्पचर टाइप बना हुआ है, बट बहुत बहुत ही अच्छा लग रहा है ये भी। खैर ये जो है इसको, ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे बचपन में ना इमली के क्या बोलते थे हम उसे, लोकल भाषा में गिटारे बोलते थे शायद, वो खाते थे, तो उस तरह का कुछ है, बट काफ़ी हार्ड फ्रूट है। अब आगे चलते हैं। ये वाला जो पेड़ है ये है सेडार का पेड़, cedar C E D A R, आपने सेडार वुड का नाम सुना ही होगा। तो ये लेबनीज़ सेडार है। इसके जो पत्ते हैं वो सुई की तरह हैं, एकदम मतलब पतले पतले से पत्ते हैं इसके। आपको इसको पास से दिखाता हूँ। तो ये लेबनीज़ सेडार है, इसके पत्ते देखो इस तरह के हैं और ये प्लांट काफ़ी फैला हुआ प्लांट है। इसके जो ब्रांचेज हैं और जो इसके लीव्स हैं, ये इंस्टेड की ऊपर जा कर के सीधा बन जाए, मतलब ऊपर जा कर के ऊपर की साइड ही रहे, ये नीचे की साइड आ जाता है। तो इस तरह का इसका जो है वो इसका रूप है और इस तरह का इसका नेचर है। इसके बाद यहाँ पर आऊँ मैं तो इधर क्रिसमस ट्री लग रहा है मुझे, मैं तो इसको क्रिसमस ट्री बोलूँगा। यहाँ पर एक और ये पेड़ है और इसके भी सेम उसी तरह से जो है पत्ते, जिसके क्या बोलते हैं इसको, लीव्स हैं, वो भी सुई की तरह बारीक एकदम। तो ये भी उसी तरह का एक प्लांट मेरे लिए क्रिसमस ट्री है, क्योंकि ऐसा कोई भी शेप का पेड़ दिखे उसे मैं क्रिसमस ट्री बोल देता हूँ। खैर इससे आगे बढ़ते हैं, आगे बाकी पेड़ों को भी देखते हैं कि किस पेड़ की क्या खासियत है। एक छोटा सा एरिया एलोकेट किया गया है इस स्ट्रक्चर को भी। ये स्ट्रक्चर है क्या बेसिकली? इस स्ट्रक्चर को यहाँ पर लगाया गया था मई 1950 में, और ये है सन डायल। सन डायल मतलब एक तरह का एक समझिए घड़ी है, और ये बताती है कि दिन का कौन सा पहर चल रहा है या दिन का कौन सा क्या समय हो चुका है। ये बता पाती है सन की जो शेडो पड़ती है इस स्ट्रक्चर की वजह से, उससे पता लगता है। तो बेसिकली सन की शेडो बनेगी और नीचे ये एक जो सर्कल बना हुआ है, जहाँ पर भी शेडो बनती है उस शेडो के हिसाब से यहाँ पर उकेरा गया है इस मेटल के स्ट्रक्चर पर कि कौन सा टाइम हो चुका है, कौन सा मंथ हो चुका है, यहाँ पर सब लिखा हुआ है और आप सब बता सकते हो। तो इसको भी रीड करना अपने आप में कला ही है कि इसको कैसे रीड करते हैं सन डायल को। खैर मेरे लिए नई चीज़ है, मैंने नया नया सीखा कि कैसे रीड करते हैं इसे, मैंने अभी पढ़ा देखा, और यही है जो सन डायल है यहाँ पर लगाई गई, इंस्टॉल की गई है। 1950 से ये यहाँ पर है और काफ़ी पुराना लग भी रहा है यहाँ पर, बट ये छोटा सा एरिया अच्छा भी बहुत लग रहा है कि एक सर्कल और सा बना हुआ है। और अब तो खैर एप्पल वॉचेज़ हैं और बाकी दूसरी घड़ियाँ भी हैं टाइम देखने के लिए, मेजर करने के लिए, पर ये एक नेचुरल तरीका है जिससे आप समय का पता लगा सकते हो। कभी-कभी ऐसी सिचुएशन आ जाती है जब आपको इसकी तरह इसको रीड करना आना चाहिए जिससे कि आप समय का पता लगा सको कि क्या चल रहा है, एक अंदाज़ा लगा सको। खैर अभी इससे आगे बढ़ता हूँ, यहाँ पर और भी बहुत सारे प्लांट्स हैं, ट्रीज़ हैं, स्ट्रक्चर्स हैं, उनको भी देखते हैं कि कहाँ पर क्या है। ये वाला जो एरिया है इसके अंदर एक छोटे से सेक्शन में फ्लावर्स लगाए गए हैं। ये फ्लावर्स जो हैं ये ऑलमोस्ट मुझे लग रहा है ये सेम ही है, सेम फ्लावर है बट अलग-अलग कलर्स के हैं, तो वैरायटीज़ इसकी अलग-अलग हैं। और इसके जो लीव्स हैं वो भी एक ट्रेडिशनल जो फ्लावर्स होते हैं ना, जो एक सर्कुलर सिमेट्री में रहते हैं, वैसा नहीं है, ये थोड़ा अलग सा फ्लावर है। और इसकी खुशबू बड़ी अच्छी आ रही है यहाँ पर, बहुत प्यारा लग रहा है ये, बड़ा छोटा सा प्लांट है। साथ में ये स्ट्रक्चर है, I don't know ये क्या किसका स्ट्रक्चर है, बट हाँ ये किसी ने प्रेजेंट किया था यहाँ पर 1892 में ये यहाँ पर लगाया गया था। ये छोटा सा स्ट्रक्चर भी है। इस शहर की अपनी एक कहानी है और काफ़ी पुराना है और काफ़ी पुरानी ये जगह है। यहाँ पर जो बिल्डिंग्स हैं या फिर जो स्कल्पचर्स हैं या इंस्टॉलेशंस हैं काफ़ी पुरानी हैं जो दिख रही हैं। तो छोटे से पार्क बोलूँगा मैं इसे, छोटे से पार्क में बहुत सारे टाइप के प्लांट्स हैं, बहुत सारी टाइप की वेराइटीज़ हैं फ्लावर्स की और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो सीखने को, देखने को, आ, समझने को बहुत कुछ है यहाँ पर छोटी सी जगह पे ही। और मेरी नज़र यहाँ से चलते चलते पड़ी उस टूटी पर। इस टूटी की मैं बात कर रहा था आपको, बेसिकली स्पेसिफिकली मैं इस टूटी की बात नहीं कर रहा था, इस पूरे स्ट्रक्चर की बात कर रहा था जो ये वाटर डिस्पेंसर है यहाँ पर। और इसके अंदर ये मुझे देख करके हैरी पॉटर की याद आ जाती है। हैरी पॉटर का पता नहीं कौन सा जो है उसकी मूवी का कौन सा भाग है वो, जिसके अंदर इस तरह की टूटी होती है और उसके अंदर से कुछ निकलता है या कुछ जो भी है इस तरह का कुछ। तो ये हैरी पॉटर की याद दिलाने वाली जो है वो ये स्ट्रक्चर है, वाटर का जो डिस्पेंसर है। तीनों तरफ इसके जो है वो टूटी लगी हुई हैं और यहाँ से आप पानी पी सकते हो। पुराने टाइम में डेफिनेटली वो अलग तरह की जो है ये टूटियाँ रही होंगी, बट हाँ अभी है जो ये मॉडर्न इंस्टॉलेशन है, बट स्ट्रक्चर पुराना है। तो ये काफ़ी अच्छा लगा हुआ है। अगेन ये भी काफ़ी पुराना है, यहाँ पर बहुत पुरानी वाली चीज़ें यहाँ पर मुझे देखने को मिली हैं। ये जिस पेड़ के ऊपर मैं सहारा लेकर के बैठा हुआ हूँ, ये पेड़ है चाइनीज़ एल्म का, E L M, Chinese elm. और इसका जो छाल है वो अलग ही तरह की है और ये चितकबरा सा लग रहा है मुझे। और अगर आपको इसको देखना हो तो पास से जैसे टाइगर की स्किन हो ना, इस तरह का कुछ इसका अपीयरेंस है वो है। और ये देखो किस तरह से ये बड़े अच्छे से यहाँ पर स्थापित है या फिर उगा हुआ है। ये बड़ा अच्छा पेड़ है यहाँ पर। यह है चाइनीज़ एल्म का पेड़। बाहर से इसकी छाल देखने में यकीनन एक चीते की तरह है या टाइगर की तरह है, इस तरह का लेपर्ड, वो इसी फैमिली के जो एनिमल्स हैं उस तरह की मुझे इसकी स्किन प्रतीत हो रही है। और काफ़ी अच्छा पेड़ है ये भी चाइनीज़ एल्म का। एल्बरी के अपने इस छोटे से सफ़र में मैंने विज़िट किया इस जगह को, और ये जगह आपको पता ही है, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में बताया था, ये है यहाँ का botanic garden.
बहुत ही छोटी जगह पर यहाँ पर जो है पेड़ हैं और बाकी जो चीज़ें जो फ्लोरा है बहुत ही अच्छा, काफ़ी अलग-अलग वैरायटीज़ हैं जो प्लांट्स की, ट्रीज़ की, आ, मुझे सब देखने को मिली, बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ पर आकर के। शांत सा जो है वो प्लेस है, आराम से बैठो, रिलैक्स करो, इधर उधर थोड़ा घूमो, बच्चों के लिए भी घूमने खेलने की जगह। तो ये मेरा सफ़र आज का मैं यहीं पर एंड करता हूँ इस जगह का। मैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जगह पे चलता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे वीडियोज़ हैं वो अच्छे लगते हों। मैं थोड़ा सा सिंपल रखता हूँ वीडियोज़ को, सिंपल इसलिए ताकि इजी हो आपको समझने में, ज़्यादा कुछ मशक्क़त ना करनी पड़े उसको। और अभी के लिए मैं यहाँ से साइन ऑफ करता हूँ। मेरी वीडियोस को लाइक करते रहना, पसंद आए तो ज़रूर शेयर करना, अदरवाइज़ लाइक ज़रूर कर देना। Thank you.